नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shak Samvat 1945, Vikram Samvat 2080 आज माघ मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि और दिन मंगलवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 30 जनवरी सन 2024। आज 30 जनवरी का दिन शहीद दिवस के रूप में महात्मा गांधी को समर्पित है। आज देश राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि मना रहा है। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। हरियाणा ग्रुप डी भर्ती को लेकर बड़ी अपडेट, विभागों से तीन दिन में मांगी खाली पदों की जानकारी। हरियाणा पूर्व सीएम हुड्डा से ईडी की सात घंटे पूछताछ, चौदह दिन में दूसरी बार बुलाया गया। पंद्रह सौ करोड़ रुपए के भूमि घोटाले से जुड़ा है मामला। गृह कल्याण केंद्र दिल्ली में आई विभिन्न पदों पर भर्ती, बताएंगे पूरी अपडेट। हरियाणा में पंचायतों नगर निकायों को झटका, कैग प्रमाणित ऑडिटर करेंगे ऑडिट, गड़बड़ी मिलने पर तय होगी जवाबदेही, ऑर्डर हुए जारी। हरियाणा में सरकारी नौकरी की बाट जो रही युवाओं के लिए खुशखबरी, जल्द पूरी होगी साठ हजार पदों पर भर्ती। पटवारी कानूनगो की सरकार से मीटिंग बेनतीजा निकली, एसोसिएशन पदाधिकारी बोले दो पॉइंट पर चर्चा, हम संतुष्ट नहीं। गुरुग्राम से सूरजकुंड मेला परिसर तक आवागमन करेगी रोडवेज की छह बसें, बताएंगे time table. CTET result update, 15 फरवरी तक आएगा सीटेट का रिजल्ट, 21 जनवरी को हुई थी परीक्षा। राहुल गांधी ने नीतीश पर एक शब्द नहीं कहा, किशनगंज में न्याय यात्रा के दौरान बिहार में सरकार पलटने पर चुप रहे, सिर्फ आरएसएस भाजपा पर टारगेट। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छात्रों को दिए सक्सेस मंत्र, परीक्षा में चर्चा कार्यक्रम में बोले रील्स देखने में अपना समय बर्बाद न करे छात्र। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा में 48 घंटे बाद फिर से कोल्ड डे शुरू हो गया है। सोमवार सुबह से ही प्रदेश के अधिकांश इलाकों में हल्का कोहरा और बादल छाए रहे। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक आने वाले दिनों में मौसम में काफी बदलाव देखने को मिलेगा। बता दें कि बीते रविवार को भी कुछ इसी तरह की स्थिति थी। मौसम विभाग ने सात जिलों के लिए घने कोहरे को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। अम्बाला, कुरुक्षेत्र, कैथल, करनाल, यमुनानगर के साथ साथ सोनीपत और पानीपत में अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही कहा गया है कि यहाँ पर कड़ाके की ठंड भी पड़ेगी, जिससे फिर से लोगों को ठंड का एहसास हो रहा है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि अब तीस जनवरी से हरियाणा के अधिकतर जिलों में बादल छाए रहेंगे और 5 फरवरी तक बारिश की संभावना रहेगी। हरियाणा में ग्रुप डी की नौकरी का इंतजार कर रहे युवाओं के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। चंडीगढ़ में मुख्य सचिव संजीव कौशल व विभिन्न विभागों के वरिष्ठ अधिकारियों के बीच एक मीटिंग हुई। सभी जिलों के अधिकारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस मीटिंग से जुड़े थे। मीटिंग के दौरान मुख्य सचिव ने विभिन्न विभागों में खाली पड़े ग्रुप डी के पदों की जानकारी मांगी है। साथ ही इनकी संख्या को तीन दिन के अंदर पोर्टल पर अपलोड करने के भी निर्देश जारी किए हैं। मुख्य सचिव संजीव कौशल ने बताया कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी कि एस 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 सी की तरफ से ग्रुप डी के तेरह हजार से ज्यादा पदों की भर्ती की जाएगी। मुख्य सचिव ने सभी विभागाध्यक्षों और प्रशासनिक सचिवों को निर्देशित किया है कि विभागों द्वारा आयोग को पहले से भेजी गई मांग को ही दोबारा भेजना सुनिश्चित करें।
गृह कल्याण केंद्र नई दिल्ली में विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। गृह कल्याण केंद्र में अटेंडेंट, चपरासी, केयर टेकर व नर्सरी टीचर व कई अन्य पदों पर यह भर्तियां की जाएंगी। महिला व पुरुष दोनों वर्गों के उम्मीदवार इन पदों के लिए अपने आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन करने की आखिरी तारीख 12 फरवरी 2024 है। यह भर्ती निःशुल्क यानी बिल्कुल फ्री है। न्यूनतम आयु 18 वर्ष तो अधिकतम आयु 30 वर्ष और योगा इंस्ट्रक्टर के लिए 35 वर्ष निर्धारित की गई है। ये भर्ती नर्सरी अटेंडेंट, केयर टेकर, चपरासी, creche assistant, nursery teacher, yoga instructor, accountant, assistant कार्यालय सहायक के पदों पर भर्ती होगी। इन पदों के लिए आपको ऑफलाइन आवेदन भेजने होंगे। उम्मीदवारों से विनम्र निवेदन है कि भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आधिकारिक विज्ञापन अवश्य देख लें। हरियाणा में एक बार फिर से चुनाव की सुगबुगाहट तेज हो गई है। भारतीय चुनाव आयोग ने राज्यसभा की छप्पन सीटों के लिए चुनावी शेड्यूल जारी कर दिया है। चुनाव आयोग ने बताया कि पंद्रह राज्यों से राज्यसभा के छप्पन सांसदों का कार्यकाल इसी साल अप्रैल माह में पूरा हो रहा है। ऐसे में चुनाव आयोग ने इन सीटों के लिए चुनाव कार्यक्रम घोषित कर दिया है। हरियाणा में भी राज्यसभा की एक सीट पर चुनाव होना है। भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी ने राज्यसभा सांसद डीपी वत्स का कार्यकाल भी अप्रैल महीने में खत्म हो रहा है। बीजेपी ने दो हजार अठारह में उन्हें राज्यसभा में भेजा था। हालांकि अभी किसी भी पार्टी के द्वारा हरियाणा में राज्यसभा का प्रत्याशी घोषित नहीं किया गया है। शेड्यूल के मुताबिक 27 फरवरी की सुबह 9 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक वोटिंग प्रक्रिया चलेगी। वोटों की गिनती उसी दिन यानी शाम 5 बजे की जाएगी। समूची चुनाव प्रक्रिया 29 फरवरी तक संपन्न होगी। देखना दिलचस्प होगा कि भारतीय जनता पार्टी इस बार किसे राज्यसभा चुनाव के लिए अपना उम्मीदवार घोषित करती है। हरियाणा के हिसार जिले में स्थित महाराजा अग्रसेन एयरपोर्ट से इसी साल हवाई उड़ान शुरू करने की तैयारियां जोरों पर हैं। अप्रैल महीने से हिसार एयरपोर्ट से चंडीगढ़, अहमदाबाद और जयपुर रूट पर हवाई सेवाएं संचालित हो जाएंगी। इसके लिए सरकार का अलायंस एयर कंपनी के साथ समझौता भी हो गया है। वहीं विमानन कंपनी ने भी हवाई अड्डे पर संचालन के लिए नागर विमानन महानिदेशालय यानी डीजीसीए से आवश्यक लाइसेंस भी प्राप्त कर लिया है। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर भिवानी दौरे पर पहुंचे, जहां उन्होंने भिवानी लोकसभा क्षेत्र से बीजेपी सांसद चौधरी धर्मवीर सिंह के पिता चौधरी भल्लेराम के निधन पर शोक प्रकट करते हुए शोक संतप्त परिवार को ढाढ़स बंधाया। इस दौरान उन्होंने कहा कि चौधरी भल्लेराम ने चौरानवे साल तक स्वस्थ जीवन जिया तथा वे समाज सेवी और नेकदिल इंसान थे। भिवानी में मीडिया से बातचीत करते हुए मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि प्रदेश में चल रही ग्रुप सी व ग्रुप डी के साठ हजार पदों पर भर्ती प्रक्रिया को बहुत जल्द पूरा कर लिया जाएगा। पहले ग्रुप सी का रिजल्ट घोषित किया जाएगा, उसके बाद ग्रुप डी की भर्ती को पूरा किया जाएगा। सीएम मनोहर लाल खट्टर ने आगामी लोकसभा चुनाव में बीजेपी जेजेपी गठबंधन जारी रहने के सवाल पर कहा कि यह एक रणनीतिक विषय है और इसका जवाब वे बाद में यानी भविष्य में देंगे। हरियाणा के मनोहर सरकार ने एक और बड़ा फैसला लेते हुए ग्राम पंचायतों और नगर निकायों को बड़ा झटका दिया है। अब सूबे की पंचायतों और नगर निकायों का लेखा परीक्षा नियंत्रक और महालेखा परीक्षक द्वारा प्रमाणित ऑडिटर्स ही ऑडिट करेंगे। इससे वित्तीय अनियमितताओं की जांच करने और जवाबदेही तय करने में काफी मदद मिलेगी। सरकार के इस फैसले से पहले ही डिप्टी कंट्रोलर और ऑडिट जनरल ने सरकार को सलाह दी थी कि पंचायतों और नगर निकायों में खातों के रखरखाव।
में भी काफी कमियां सामने आई थी, इसलिए यह जरूरी है कि कैग प्रमाणित होशियार ऑडिटर से ही ऑडिट प्रक्रिया को पूरा करवाया जाए। हरियाणा में लोकल लेवल पर योग्य ऑडिटर्स की काफी कमी है, क्योंकि चार्टर्ड अकाउंटेंट और अन्य योग्य पेशेवर अकाउंटेंट बड़े शहरों से दूरी और कम पैसे के कारण गाँव और छोटे शहरों में काम लेने और काम करने में रुचि नहीं रखते हैं। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से सटे फरीदाबाद में 2 से लेकर 18 फरवरी तक अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेले का आयोजन होने जा रहा है। जिला प्रशासन द्वारा मेले की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। वहीं मेले में आने वाले लोगों के लिए रोडवेज विभाग ने भी कमर कस ली है और विभिन्न जगहों से सूरजकुंड मेला परिसर तक सीधी बस सेवा शुरू करने की तैयारियां पूरी कर ली गई है। इसी कड़ी में साइबर सिटी गुरुग्राम से भी सूरजकुंड मेला परिसर तक सीधी बस सेवा शुरू की जाएगी। सूरजकुंड मेले में जाने वाले यात्रियों के लिए बस स्टैंड पर अलग से टिकट बुकिंग काउंटर स्थापित किया गया है। सूरजकुंड मेले के लिए पहली बस गुरुग्राम बस स्टैंड से सुबह सात बजे रवाना होगी। इसके बाद सवा दस बजे, सवा ग्यारह बजे, दोपहर बाद सवा तीन बजे, शाम पाँच बजे और आखिरी बस शाम साढ़े छह बजे रवाना होगी। वहीं सूरजकुंड मेला परिसर से गुरुग्राम के लिए पहली बस सुबह नौ बजे, दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट और एक बजकर पैंतालीस मिनट, वहीं शाम सवा पाँच बजे व शाम साढ़े सात बजे और आखिरी बस रात नौ बजे रवाना होगी। ये सभी बसें वाया पहाड़ी होते हुए सूरजकुंड मेले के लिए आवागमन करेंगे। इसके अलावा चार सिटी बस गुरुग्राम से सूरजकुंड मेला परिसर तक सुबह से शाम तक आवागमन करेंगी। हरियाणा के पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी के निशाने पर आ गए हैं। मानेसर लैंड डील मामले में दिल्ली स्थित ईडी मुख्यालय में भूपेंद्र सिंह हुड्डा से पूछताछ पूरी हो चुकी है। ईडी ने पूर्व सीएम से करीब सात घंटे पूछताछ की है। दो सप्ताह पहले भी हुड्डा को ईडी ने पूछताछ के लिए बुलाया था। उसी दिन साढ़े सात घंटे ईडी के अधिकारियों ने पूछताछ की थी। प्रवर्तन निदेशालय ने 2004 से 2007 के दौरान हुए गुरुग्राम के पंद्रह करोड़ रुपए के भूमि घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग की जाँच के सिलसिले में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा को ईडी मुख्यालय नोटिस भेजकर बुलाया गया था। सूत्रों का कहना है कि इससे पहले हुई पूछताछ में जांच के दौरान कई सवालों का जवाब पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने सही से नहीं दिया था, जिसके बाद उन्हें दोबारा पूछताछ के लिए बुलाया गया है। हुड्डा ने कहा है कि देश का जिम्मेदार नागरिक होने के नाते वे जांच एजेंसियों को पूरा सहयोग कर रहे हैं, उन्हें भारतीय कानून पर पूरा भरोसा है। हरियाणा में पटवारी कानूनगो की हड़ताल जारी रहेगी। चंडीगढ़ में सरकार के साथ हुई मीटिंग बेनतीजा निकली। मीटिंग के बाद पटवारी एवं कानूनगो एसोसिएशन प्रधान जयवीर चहल ने बताया कि वित्त विभाग के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी के साथ हमारी मीटिंग हुई है। पहले दौर की मीटिंग में दो पॉइंट पर चर्चा हुई है। उन्होंने बताया कि हमने एडिशनल चीफ सेक्रेटरी के समक्ष ग्रेड पे की मांग रखी थी। वार्ता के दौरान जो बातें हुई है उससे हम संतुष्ट नहीं है। अब हमारी एक और मीटिंग फाइनेंशियल कमिश्नर रेवेन्यू यानी कि एफसीआर के साथ होगी। एफसीआर की मीटिंग होने के बाद हम फिर से अपनी स्थिति क्लियर कर पाएंगे। हमारी इकतीस तक हड़ताल जारी रहेगी। हमने मीटिंग में आज पे स्केल और एसीपी को लेकर बात रखी थी, लेकिन हम उनकी बातों से सहमत नहीं हुए हैं। Central board of secondary education यानी सीबीएसई ने सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि सीटेट का आयोजन 21 फरवरी 2024 को सफलतापूर्वक कर लिया है। कक्षा एक से आठवीं के लिए शिक्षकों के लिए आयोजित होने वाली इस परीक्षा में शामिल होने वाले उम्मीदवार अब प्रोविजनल आंसर की और फाइनल आंसर की का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। एक बार प्रोविजनल आंसर की जारी होने के बाद उम्मीदवार अपने ऑब्जेक्शन दर्ज कर पाएंगे। वहीं प्रोविजनल आंसर की आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। उम्मीद जताई जा रही है कि सीबीएसई इस बार उम्मीदवारों के रिस्पॉन्स शीट के साथ आंसर की जारी करेगा। वहीं जो उम्मीदवार ऑब्जेक्शन दर्ज करेंगे उन्हें प्रति प्रश्न के हिसाब से फीस देनी होगी। वैसे रिजल्ट पंद्रह फरवरी के आसपास जारी हो सकता है। लोकसभा चुनाव को लेकर हरियाणा कांग्रेस में फेस क्राइसिस चल रहा है। इसको लेकर पार्टी हाईकमान ने भी चिंता जताई है। पार्टी के बड़े नेताओं ने भी लोकसभा चुनाव को लेकर अपनी राय हाईकमान को सौंप दी है। इसके बाद अब हाईकमान के निर्देश पर प्रदेश में इलेक्शन फेस लीडर के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। सबसे अहम बात यह है कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ कुमारी शैलजा भी लोकसभा चुनाव लड़ने से किनारा कर चुकी है। दोनों नेताओं ने हाईकमान से भी अपनी इच्छा जाहिर कर दी है। पार्टी सूत्रों की माने तो पार्टी के दूसरे बड़े नेताओं ने भी लोकसभा चुनाव लड़ने से साफ इनकार कर दिया है। ऐसे में पार्टी अब नए चेहरों की तलाश कर रही है। हरियाणा में दस लोकसभा सीटें हैं। इन सभी सीटों पर सूबे की सत्ता में काबिज भाजपा का कब्जा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार यानी 29 जनवरी को 10वीं और 12वीं के स्टूडेंट से लाइव बातचीत की। नई दिल्ली के भारत मंडपम में परीक्षा पे चर्चा के सातवें संस्करण में 3000 स्टूडेंट शामिल हुए। ये सभी अगले कुछ महीनों में बोर्ड एग्जाम देंगे। पीएम मोदी ने करीब दो घंटे दस मिनट तक स्टूडेंट्स के सवालों के जवाब दिए। इस दौरान पीएम ने बोर्ड एग्जाम की स्ट्रेस से निपटने, एग्जाम हॉल में परफॉर्म करने और एग्जाम्स की तैयारी करने के कुछ जरूरी टिप्स दिए। इनमें से सबसे जरूरी बातों को हम आपके लिए बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि जीवन में कॉम्पिटिशन होना बहुत जरूरी है। हमें खुद को किसी भी प्रकार के प्रेशर को झेलने लायक बनाना चाहिए। वहीं माता पिता को ज्यादा समझाने से भी बचना चाहिए। कभी कभी पिता बच्चों को बोलते रहते हैं, पिता चुप होते हैं तो माँ बोलने लगती है, फिर बड़ा भाई बोलने लगता है। कई बार इसे बच्चे सकारात्मक लेते हैं तो कई बार इसे नकारात्मक भी लेते हैं। इससे भी बच्चों पर दबाव पड़ता है। कॉम्पिटिशन का जहर पारिवारिक वातावरण में बो दिया जाता है। इसलिए सभी पेरेंट्स से आग्रह है कि बच्चों के बीच कंपेरिजन मत कीजिए। वहीं कॉम्पिटिशन नहीं, इंस्पिरेशन ले। वहीं माँ बाप हर बार अपने बच्चों को कोसते रहते हैं कि देखो तुम खेलते हो वो पढ़ता है। माँ बाप इससे भी बचे। शिक्षक संगीत के जरिए क्लास का माहौल खुशहाल कर सकते हैं, तो वहीं टीचर को स्टूडेंट से रिलेशन ठीक करना चाहिए। इससे भी परीक्षा के दिनों में तनाव की नौबत नहीं आ पाएगी। परीक्षा के दौरान होने वाले तनाव का सामना करने के लिए हमें छोटी छोटी गलतियों से भी बचना चाहिए। ड्रेसिंग सेंस, खाने पीने का तनाव ना लें। परीक्षा शुरू होने तक किताब से भी ना चिपके रहें। वहीं क्वेश्चन पेपर किसे पहले मिला, मुझे बाद में मिला जैसी फिजूल की बातों में अपनी एनर्जी खर्च न करें। एग्जाम में सबसे बड़ा चैलेंज लिखना होता है, इसलिए लिखने की प्रैक्टिस करें। इन चीजों पर अगर आप ध्यान केंद्रित करेंगे तो एग्जाम हॉल में बैठने के बाद प्रेशर लगेगा ही नहीं। अच्छी सेहत के लिए न्यूट्रिशन पर ध्यान देना चाहिए। आहार संतुलन और फिटनेस के लिए एक्सरसाइज बेहद जरूरी है। एग्जाम की वजह से ओवरनाइट पढ़ाई भी नहीं करनी चाहिए, इससे भी तनाव बढ़ता है। पूरी नींद लेना भी बेहद जरूरी है। खुद पर विश्वास करें, दूसरों को सलाह से कैरियर का सिलेक्शन भी नहीं करें। कंफ्यूजन किसी के लिए भी अच्छा नहीं है, इसलिए हमें इससे बाहर आना चाहिए। विद्यार्थियों को ऐसा जरूर सोचना चाहिए कि हमें पेरेंट्स का ट्रस्ट नहीं तोड़ना चाहिए। इससे टीचर और माँ बाप के लिए भी आप पर भरोसा नहीं टूटेगा। वहीं इस अवसर पर पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि मेरा सिद्धांत रहा है कि अच्छी सरकार चलाने के लिए आपको नीचे से ऊपर की तरफ सही जानकारी आनी चाहिए, तो वहीं ऊपर से नीचे की तरफ परफेक्ट गाइडेंस जानी चाहिए। अगर ये दोनों चीजें सही दिशा में जा रही हैं तो आप चीजों को अच्छे से संभाल पाएंगे।
हफ्ते के पहले कारोबारी दिन शानदार तेजी देखने को मिली। सेंसेक्स 1240 अंक की बढ़त के साथ इकहत्तर हजार नौ सौ इकतालीस के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी में भी तीन सौ पिचासी अंकों की तेजी दिखाई दी और ये इक्कीस हजार सात सौ सैंतीस के स्तर पर क्लोज हुआ। इस साल ये एक दिन में शेयर बाजार की सबसे बड़ी बढ़त है। सेंसेक्स के तीस शेयरों में से पच्चीस में तेजी और सिर्फ पांच में गिरावट देखने को मिली। वहीं ओएनजीसी के शेयर में आठ दशमलव आठ नौ परसेंट तो वहीं रिलायंस के शेयर में छह दशमलव आठ शून्य परसेंट की तेजी दिखाई दी। वहीं एक डॉलर का रेट तिरासी रुपए चौबीस पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। और अंत में चलते चलते आज के इतिहास के बारे में एक नजर डाल लेते हैं। उन्नीस सौ तेरह में 30 जनवरी के दिन ही प्रसिद्ध भारतीय महिला चित्रकार अमृता शेरगिल का जन्म हुआ था। तो वहीं अठारह सौ नब्बे में 30 जनवरी के दिन ही प्रसिद्ध हिंदी साहित्यकार जयशंकर प्रसाद का जन्म भी हुआ था। उन्नीस सौ अड़सठ में आज ही के दिन हिंदी साहित्यकार माखनलाल चतुर्वेदी का निधन हुआ था। तो वहीं उन्नीस सौ अड़तालीस में आज ही के दिन भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का निधन हुआ था। तो वहीं पंद्रह सौ तीस में तीस जनवरी के दिन ही मेवाड़ के राणा संग्राम सिंह का निधन हुआ था। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।